फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको दशा माता व्रत की पूजन सामग्री दिखाऊंगी। जब हम दशा माता का व्रत करते हैं तो पीपल के नीचे जाके पूजा करते हैं। पीपल का विशेष महत्व होता है इसमें। तो आप क्या-क्या सामग्री लेके जाएं या आप घर पर भी जब पूजा करते हैं तो क्या-क्या सामग्री लें, वो सभी सामग्री आज मैं आपको दिखाऊंगी। तो सबसे पहले हम लोग लेंगे कच्चा सूत। ये बहुत जरूरी होता है दशा माता के व्रत में। कच्चे सूत का डोरा बनाया जाता है। जो दशा माता का डोरा होता है वो कच्चे सूत के दस तार का डोरा बनाया जाता है। इस तरह से, जैसे ये तीन तार हैं, इस तरह से दस तार लिए जाते हैं। उसमें फिर दस गांठें लगाकर फिर वो डोरा बनाया जाता है, जो कि पीपल के पेड़ के नीचे बैठ के ही बनाते हैं। वैसे तो हम अगर पीपल के पेड़ के नीचे पूजा करते हैं तो, तो आपको ये कच्चा सूत जरूर लेना है इसमें। और इसके बाद हम लेंगे गेहूं। गेहूं के दाने हाथ में लेकर ही दशा माता की कहानी सुनी जाती है। ये जो गेहूं है इनके दस दाने हाथ में लिए जाते हैं और उसके बाद दस दाने हाथ में लेकर तब कहानी सुनी जाती है। तो आप गेहूं जरूर लें। और जब दशा माता का व्रत करते हैं तो गेहूं के आटे का ही खाना खाते हैं, मीठा नमक का उपयोग नहीं करते हैं उसमें। तो गेहूं आप विशेष तौर पर ले लें। तो गेहूं लेंगे हम यहाँ पर। और इसके बाद हम लोग लेंगे हल्दी, क्योंकि जब दशा माता का डोरा बनाया जाता है तो हल्दी से रंगा जाता है उसे। और दशा माता को जो तिलक किया जाता है वो भी हल्दी का तिलक किया जाता है। तो आप हल्दी जरूर से ले लें। उसके बाद हम लोग सुपारी लेंगे। सुपारी पूजन में चाहिए होगी हमें। और उसके बाद हम लोग लेंगे चावल। तो ये यहाँ पर मैंने चावल ले लिए हैं। इसके बाद हम लोग गणेश जी लेंगे। गणेश जी को विराजमान करके हम कहानी सुनते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये मिट्टी की डली के बनाए हुए हैं गणेश जी। आप चाहे तो सुपारी के भी बना सकते हैं या आप गणेश जी की मूर्ति या फोटो वगैरह कुछ भी आप ले सकते हैं। तो गणेश जी ले लेंगे हम। इसके बाद जब हम दशा माता का व्रत करते हैं तो मेहंदी जरूर लेनी है आपको। मेहंदी आप सूखी मेहंदी भी ले सकते हैं, मेहंदी पाउडर, और आप इस तरह से मेहंदी की कीप भी ले सकते हैं। तो ये मेहंदी ले ली है मैंने। इसके बाद हम लोग लेंगे दिया। ये देसी घी का दिया लेना है हमें। अगर आपके पास देसी घी का दिया आप किसी वजह से नहीं ले सकते हैं तो फिर आप तिल के तेल का दिया ले लें। तो देसी घी का दिया ले लिया है मैंने। इसके बाद हम लोग लेंगे रोली। तो ये रोली ले ली है तिलक करने के लिए। और उसके बाद हम लोग लेंगे मोली, ये कलावा जिसको हम बोलते हैं। तो ये कलावा ले लिया है मैंने। और यहाँ पर हम धूप ले लेंगे। ये धूप दीप जरूर लेते हैं हर एक पूजा में हम लोग। और फ्रेंड्स, जब हम दशा माता की पूजा करते हैं तो हम मीठा खाना लेते हैं, क्योंकि नमकीन नहीं खाना होता है इस दिन। और मीठे में भी हम ये एक ही अनाज लेते हैं, मतलब कि गेहूं का ही अनाज इस्तेमाल करते हैं इसमें। और ये जब हम बायना निकालते हैं तो दस, जैसे पूड़े बना लिए हैं मैंने, तो दस पूड़े इस तरह से लेके और उस पर दस सिक्के रख लेंगे।
तो ये पूड़े ले लेने हैं। पूड़े की जगह आप हलवा और पूरी भी बना सकते हैं। अगर आप हलवा पूरी बनाएंगे तो आपको 10 पूरी लेनी है और उसमें 10 चम्मच हलवा रखना है। और अगर आप पूड़े बना रहे हैं, ये कुछ लोग इसको गुलगुले बोलते हैं, कुछ पूड़े बोलते हैं, तो अगर आपने ये बनाए हैं तो फिर आप 10 ये ले लें और 10 इस तरह से आप सिक्के ले लें। और ये एक साथ रखकर आप बायना निकाल कर अपनी सास को दे दें, सासू माँ को। और अगर आपकी सासू माँ नहीं है तो फिर परिवार में जो भी आपसे बड़ी महिला है आप उसको दे दें और उसके बाद ही आप अपना व्रत खोलें। तो ये पूड़े हम लोग ले लेंगे और ये सिक्के ले लेने हैं हमें 10। और इसके साथ ही हमें लेना है एक जल का लोटा, यानी एक लोटा जल हम जरूर लेंगे, जो कि हमें पूजा में साथ ही लेके जाना है। आप घर पे पूजा करेंगे तो भी आपको ये सब सामग्री चाहिए होगी और अगर आप मंदिर वगैरह में जाके पीपल के पेड़ के पास पूजा करेंगे तब भी आपको ये सामग्री चाहिए होगी। इसके बाद हम लोग कुछ फूल ले लेंगे। फूल आप यहाँ पर कोई भी फूल ले सकते हैं, जो भी आपको अपने आसपास मिल जाए आसानी से आप वो फूल ले लें। किसी भी कलर के हो सकते हैं और कितने भी हो सकते हैं। तो ये फूल आप ले लेंगे। फ्रेंड्स, ये सामग्री हमें दशा माता के व्रत में चाहिए होगी। और जो दशा माता का व्रत है ये चैत्र प्रतिपदा से शुरू किया जाता है और 10वीं तक चलता है, यानी कि दुलंडी वाले दिन से ही शुरू कर दिया जाता है ये, और ये 10वीं तक चलता है। चैत्र की जो 10वीं तिथि आती है, जो अब की बार 6 अप्रैल को है, यानी 6 अप्रैल को है। तो जो मेन व्रत होता है वो 6 अप्रैल को करना होता है। और कुछ लोग पूरे 10 दिन का व्रत भी करते हैं, कुछ लोग एक दिन का व्रत करते हैं। तो अगर आप 10 दिन का व्रत नहीं भी कर सकते हैं तो आप 10वीं तिथि को व्रत जरूर करें। और ये जो दशा माता का व्रत है ये घर की स्थिति को सुधारने के लिए, यानी घर की जो बुरी दशा है उसे समाप्त करने के लिए और अच्छी दशा के लिए किया जाता है। और ये आजीवन किया जाने वाला व्रत होता है, इसका कभी भी उद्यापन नहीं किया जाता है। एक बार जब ये व्रत शुरू कर देते हैं तो ये आजीवन किया जाता है यह व्रत। और अगर जैसे आप बीमार हो गए हैं या आप वृद्ध अवस्था में हैं तो फिर आप जो व्रत करते हैं तो आप अपनी बहू को या किसी अन्य को व्रत दे सकते हैं। जैसे सास जब बहुत बूढ़ी हो जाती है तो फिर वो अपना व्रत अपनी बहू को दे देती है, बेटे की बहू को। तो इस तरह से ये व्रत चलता है। और इस व्रत में पीपल की परिक्रमा की जाती है जिसका विशेष महत्व होता है। तो आप इस तरह से यह व्रत कर सकते हैं। 6 अप्रैल को यह व्रत है। दशा माता का जो मुख्य व्रत है वो 6 अप्रैल को किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आपको वो सभी सामग्री दिखाई जो आपको दशा माता के व्रत के लिए चाहिए होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल my Pacific wall को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।